नमस्कार, welcome to fusion educare. आज की इस वीडियो में बीएचयू से latest update आप सभी के लिए लेकर आए हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, बीएचयू ने प्रथम चरण की परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। अब तक आप सभी ने अपना रिजल्ट देख भी लिया होगा और अब आपको काउंसलिंग का इंतज़ार होगा। तो मैं आपको एक बात बता दूं, बीएचयू में पहले चरण की परीक्षा का परिणाम जारी होने के बाद अब काउंसलिंग की तैयारी तेज हो गई है। विभागवार मेरिट लिस्ट बनाने के साथ ही काउंसलिंग संबंधी अन्य तैयारियां चल रही हैं। तिथि पर जल्द ही फैसला होने की संभावना है। बताया जा रहा है कि पीजी पाठ्यक्रमों में दाखिले को लेकर अक्टूबर के दूसरे सप्ताह से काउंसलिंग शुरू कराई जाएगी, जिससे यूजीसी के आदेशानुसार 30 अक्टूबर तक प्रथम वर्ष में दाखिले की प्रक्रिया भी पूरी हो सके और 1 नवंबर से सत्र भी चलाया जा सके। तो आइए अब बात करते हैं कि एलएलबी, बीएड और दूसरे चरण की परीक्षा यूईटी का रिजल्ट कब आएगा। यहाँ पर देखिए, बीएचयू के ऑफिशियल वेबसाइट पर रिजल्ट को लेकर न्यूज़ अपडेट हुई है। इसके अकॉर्डिंग जो है कि the result of all PG program are declared. यहाँ पर देखिए, the list of candidate shortlisted for the practical test of BPA MPA will be uploaded by 28 September 2020. Shortlisted candidates may download the admit card on 28 September 2020. इसी के नीचे देखिए, The entrance test result of LLB and B.Ed programs are likely to be declared by 30 September 2020. Results of all other UET 2020 held between 9 September to 18th September are likely to be declared by 5th, 5th October 2020. इसका मतलब ये हुआ कि एलएलबी और बीएड परीक्षा का रिजल्ट 30 सितंबर को जारी किया जाएगा। दूसरे चरण की परीक्षा यूईटी, जिसमें कि बीए, बीएससी, बीकॉम इत्यादि कोर्सों के रिजल्ट 5 अक्टूबर को जारी किए जाएंगे। ये आपके लिए न्यूज़ थी। Thank you so much for watching this video. Stay connected with Fusion Educare.